नमस्कार दोस्तों, हमारे Hindi News चैनल में आपका स्वागत है। मालदीव संकट, चीन की भारत को चेतावनी, सैन्य हस्तक्षेप किया तो चुप नहीं बैठेंगे। नई दिल्ली, चीनी सरकार के मुखपत्र ग्लोबल टाइम्स ने चेतावनी दी है कि अगर भारत मालदीव में सैन्य कार्रवाई करता है तो चीन उसे रोकने के लिए जरूरी कदम उठाएगा। संपादकीय में लिखा है, माले में अनधिकृत सैन्य हस्तक्षेप रोका जाना चाहिए। माले में तनावपूर्ण स्थिति देखते हुए भारत को संयम बरतना चाहिए। चीन ने कहा है, मालदीव इस समय संकट में है। ये देश का आंतरिक मामला है और चीन किसी भी बाहरी हस्तक्षेप का विरोध करता है। इससे भी ज्यादा, अगर भारत हस्तक्षेप करता है तो उसको रोकने के लिए चीन को जरूरी कदम उठाना चाहिए। माना जाता है कि ग्लोबल टाइम्स चीनी सरकार और चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के विचारों को दुनिया के सामने रखता है। मालदीव संकट के बाद से ग्लोबल टाइम्स ने भारत को लेकर दूसरी बार लेख लिखा है। इसके पहले भी 7 फरवरी को एक लेख में कहा था कि भारत को मालदीव के मामले में हस्तक्षेप करने से बाज आना चाहिए। संपादकीय में भारत पर सार्वजनिक और अभद्रता से मालदीव के घरेलू मामले में हस्तक्षेप को लेकर चर्चा कर रहा है। साथ ही सलाह दी है कि भारत वहां एक तरफा सैन्य हस्तक्षेप न करे। इसमें कहा गया, चीन भारत के प्रभाव क्षेत्र को बढ़ाने की सोच से नहीं लड़ रहा है। कुछ भारतीय सैन्य हस्तक्षेप की वकालत कर रहे हैं। हालांकि ये अंतर्राष्ट्रीय नियमों के तहत नहीं आता, जो दूसरे देश की संप्रभुता, स्वतंत्रता, क्षेत्रीय अखंडता का सम्मान और हस्तक्षेप न करने के सिद्धांत के खिलाफ है। अगर मालदीव में स्थिति खराब होती है तो अंतर्राष्ट्रीय नियमों के तहत ही हल निकाला जाना चाहिए। एक तरफा सैन्य हस्तक्षेप पहले से ही वैश्विक व्यवस्था को बिगाड़ रहा है। 1988 में हुए विद्रोह का उदाहरण भी दिया, जिसमें भारत ने वहां के तत्कालीन राष्ट्रपति अब्दुल गयूम के निवेदन पर भारत ने सेना भेजी थी। संपादकीय में इसका जिक्र करते हुए कहा है, सुरक्षा के लिए मालदीव की भारत पर निर्भरता ने भारत को अखड़ बना दिया है और मालदीव को अपने प्रभाव में लाना चाहता है। लेकिन माले दिल्ली से परेशान है, जो हमेशा मालदीव की राजनीति को दबाने की कोशिश कर रहा है। दोस्तों, हमारी हर न्यूज़ को लाइक व शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।